पिछले दिनों खबर सामने आई थी कि वीवो अपनी वाई सीरीज के अंडर दो नए स्मार्टफोन वीवो वाई 20 और वीवो वाई 20 आई पर काम कर रही है ये दोनों स्मार्टफोन जल्दी लांच किया जा सकते हैं और इन दोनों स्मार्टफोन में थोड़े बहुत चेंजिस देखने को मिलेंगे वही अब वीवो वाई 20 और वीवो वाई 20 आई को इंडोनेशिया की सर्टिफिकेशन साइट और गीग बेंच पर भी स्पोर्ट किया गया है हाला कि कंपनी की तरफ से वीवो वाई 20 सीरीज को लेकर कोई ओफिशल कंफरमेशन तो नहीं की गई है लेकिन लीक से अभी तक इन दोनों स्मार्टफोंस के लगबग सारे स्पैसिफिकेशन सामने आ गए है सामने आई जानकारी के मताबिक वीवो वाई 20 और वीवो वाई 20 आई ये दोनों स्मार्टफों एंडोई 10 OS के साथ Funtouch OS 10.5 पर पेश होंगे इन में 6.51 इंच का Hello Full View डिस्पले दिया जाएगा और साथ ही इन दोनों फोंस को Snapdragon 460 प्रोसेसर के साथ लाँच किया जा सकता है वीवो वाई 20 और वीवो वाई 20 आई में रैम और चार्जिंग स्पीड में में डिफरेंस देखने को मिलेगा जिसमें वीवो वाई 20 को 4GB रैम के साथ जबकि वीवो वाई 20 आई को 3GB रैम के साथ लाँच किया जा सकता है और फीचर्स की बात करें तो वीवो वाई 20 और वीवो वाई 20 आई दोनों में ही ट्रिपल रेर कैमरा सेटप दिया जाएगा इन में 13 MP का primary sensor, 2 MP का macro lens और 2 MP का ही portrait lens दिया जा सकता है जबकि वीडियो calling और selfie के लिए इसमें 8 MP का front camera देखने को मिलेगा leaks के मताबिक दोनों स्मार्टफोन में power backup के लिए 4000 mAh की बैटरी दी जाएगी लेकिन Vivo Y20 में 18W की fast charging का support जबकि Vivo Y20i में normal charging speed देखने को मिलेगी उसमें side mounted fingerprint scanner दिया जा सकता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही पैल आइकन दबाने के बाद इस वीडियो को लाइक भी कर दीजे आई